नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं और स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल Prachya Jyotish Vigyan, जिसका एकमात्र उद्देश्य है आम जनमानस को ज्योतिष से अवगत कराना। ज्योतिष, जितना मैं ज्योतिष का विद्यार्थी हूं और जितना मैं समझ सकता हूं, जितनी मेरी समझने की क्षमता है, मैं प्रयत्न उतना करता हूं कि आपको भी वो बातें बता सकूं। वैसे तो इस चैनल का एक ही उद्देश्य था कि मैं प्रारंभ से ज्योतिष बताऊं, लेकिन वो उद्देश्य अधूरा होते देख और आप लोगों की मांग पर मैंने कहा था कि राशिफल में मैं जो दिव्य महाप्रयोग बताया करता हूं, दिव्य महाप्रयोग में जो ज्योतिषीय सूत्र बताया करता हूं, उन सूत्रों की चर्चा हम करेंगे। इससे भी हमारा ज्योतिषीय ज्ञान निसंदेह बढ़ जाएगा। इसी कड़ी में आज शनिदेव से संबंधित चर्चा लेकर के उपस्थित हुआ हूं। पिछले दिनों राशिफल में शनिदेव से संबंधित एक तथ्य मैंने बताया था। जन्म कुंडली के नवम भाव में शनिदेव अकेले हों, किसी भी ग्रह की दृष्टि न हो तो ऐसा जातक योगी सन्यासी बन जाता है। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से ऐसा व्यक्ति योगी बन जाता है। वैसे तो मैंने लगभग लोगों को के कमेंट पढ़े, एक दर्शक का कमेंट मुझे याद है, उन्होंने लिखा कि मेरे, मैंने ऐसे किसी की कुंडली देखी है, दूर दूर तक उनका इस तरह का कोई गुण नहीं है, कोई स्वभाव नहीं, वो तो खूब धन कमा रहे हैं। आपने शायद ध्यान से थंबनेल ना पढ़ा हो, मैंने थंबनेल में लिखा था पूर्व जन्मों के पुण्य से ऐसा होता है, और कार्यक्रम के मध्य मैंने कहा था कि पूर्व जन्म तो सामान्य बात है, कई जन्मों के पुण्य लग जाते हैं तब ऐसा होता है। सत्य यही है। किसी घर में अगर राजा पैदा ले ले तो मुझे लगता है कि पूर्व जन्म का प्रभाव है, पुण्य जन्म का पुण्य है और व्यक्ति राजा बन जाए, महाधनी बन जाए। लेकिन योगी और सन्यासी बन जाए, ये उस अकेले के पुण्य से भी संभव नहीं है। इसको जरा ध्यान से समझिएगा। उसके तो कई जन्मों के पुण्य अर्जित हो तब, और उस खानदान में भी कईयों के जब पुण्य अर्जित होंगे, पुण्य उदित होंगे, तब ऐसे किसी बालक का जन्म होगा जब किसी खानदान में कोई बालक सन्यासी बन जाए, साधु बन जाए। शनिदेव इसमें कैसे सहयोगी होंगे?
एक और बात, मैं पिछले दो बार कार्यक्रम किया और ये बात भूल गया, जो कि मेरे स्वभाव में था भूल जाना, मैं भूल गया था। क्या भूल गया था? आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया या नहीं? ये उस चैनल पर मैं कभी नहीं पूछता, क्योंकि वहां मेरा भी जुड़ा हुआ है, मुझे उससे पैसे मिलते हैं चैनल से। यहां से आप ध्यान दे रहे होंगे, ऐड इस पर नहीं आता ना आएगा। ये चैनल ज्योतिष सीखने के लिए है, तो बीच में कोई बाधा उत्पन्न ना हो। तो अभी तक आपने सब्सक्राइब किया या नहीं, इससे मेरा यही स्वार्थ जुड़ा हुआ है कि आपका इससे लाभ हो। तो नहीं किया तो कर लीजिए और औरों को भी कराइए, ताकि सबको ज्योतिष सहज और सरल ढंग से समझाया जा सके। तो शनिदेव और संन्यास में क्या संबंध है, इसको बड़ा ध्यान से समझिए कि शनिदेव संन्यास कैसे। एक और बात, जब पिछले दिनों कार्यक्रम में मैंने ये कहा कि शनिदेव दुख हैं, और अब मैं कह रहा हूं कि कई जन्मों के और केवल उस व्यक्ति के नहीं उसके खानदान के कई लोगों के पुण्यर्जित होते हैं, तब जाकर के ऐसे खानदान में कोई योगी पैदा लेता है, कोई सन्यासी पैदा लेता है। और अब मैं कह रहा हूं कि शनिदेव का सीधा संबंध सन्यास से है। ऐसा कैसे? पहले तो सूत्र यह था, हालांकि यह मिथुन लग्न की कुंडली है, परंतु शनिदेव जन्म कुंडली के नवम भाव धर्म भाव में बैठे हों और किसी भी ग्रह की दृष्टि नहीं होनी चाहिए। याद रखिए इस बात को कि किसी भी ग्रह की दृष्टि होगी तो उस ग्रह की दृष्टि का प्रभाव पड़ जाएगा, फलस्वरूप संन्यास योग भंग हो जाएगा। तो शनिदेव कैसे किसी को संन्यास्त करा सकते हैं? एक और बात, जब इस सूत्र को मैं पढ़ रहा था आज से पहले मैं, तो टीकाकार का वहां पर एक टीका था, क्या कि ऐसे एक और व्यक्ति की कुंडली का मेरे पास उदाहरण है जिन्होंने बचपन काल से ही भगवान शिव की खूब भक्ति की, शिव के मंत्र का बहुत जप किया। उन्होंने ऐसा नहीं लिखा कि यह व्यक्ति अभी योगी हो गया है। देखिए, योगी होने का अर्थ बहुत गंभीर है, सन्यासी होने का अर्थ बहुत गंभीर है। गेरुआ पहन लेना मैं नहीं समझता हूं कि सन्यासी कोई बन जाए ऐसे। तो सन्यास की बात यहां चल रही है, समय लगता है, अभ्यास लगता है। तो टीकाकार जिन्होंने पुस्तक में सूत्र को लिखा, उनकी टीका कि मैं एक ऐसे भी व्यक्ति को जानता हूं जो योगी तो नहीं, लेकिन बचपन में उन्होंने शिव की खूब आराधना की, इस पर भी सूत्र को उन्होंने फिट किया। अब समझिए कि शनिदेव का संबंध सन्यास से कैसे है। असल में शनिदेव का संबंध उदासीनता से है। उदासीनता से शनिदेव का सीधा संबंध है और सन्यास का सीधा संबंध उदासीनता से है। कैसे? एक सन्यासी, एक योगी, श्रेष्ठ योगी वही हो सकता है जो उदासीन हो।
किससे? सबसे। दुख से उदासीन हो, सुख से उदासीन हो, प्रेम से उदासीन हो, नफरत से उदासीन हो। अर्थात कोई प्रेम कर दिया तो भी उसमें कोई बदलाव नहीं, उदासीन है, उसके प्रे, उसे प्रेम के में ज्यादा कोई लगाव नहीं है। किसी ने गाली दे दी, कोई लगाव नहीं है, उदासीन है वो। इसी उदासीनता के कारक हैं शनिदेव। इसीलिए संन्यास से इनका सीधा संबंध है, ये कारण है। और एक कारण से मैंने जैसा कहा कि अगर आप ज्योतिषीय दृष्टिकोण से देखें, वैसे तो ज्योतिष शुद्ध आध्यात्म है, वेद का नेत्र है, तो इससे बड़ा आध्यात्म कुछ हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर वैसे भी देखें तो उदासीनता, दुख भी बहुत बड़ा कारण होता है। माया से मोह तभी टूटेगा जब इंसान के जीवन में दुखों का आगमन हो, अर्थात सुख इंसान को माया से और ज्यादा जोड़ देंगे, तो माया से बंधन टूटे तो ये शनिदेव दुख नहीं करा सकते। वैसे एक और बात आपको बता दूं कि ज्योतिष शास्त्र में सबसे बड़े महाभाग्यवान योग बनने का, महाभाग्यवान योग का सूत्र कैसे बनता है? जन्म कुंडली में शनिदेव भाग्य भाव में बलवान होकर के बैठे हों, उच्च राशि के हों, स्वगृही हों, और उस पर कहीं से भी देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ जाए, उस पर कहीं से भी देव गुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसा जातक महाभाग्यवान होता है। यह भी सूत्र है। यह गौर करिएगा शनिदेव के स्वभाव को कि भाग्य भाव में बैठे शनिदेव पर देवगुरु की दृष्टि पड़ गई तो यह महाभाग्यवान योग भी बना दिए। ये कैसे? हर चीज के मामले में एक और बात याद रखना होगा, अपोजिट, विपरीत उससे जुड़ा हुआ होता है। एक पक्ष सदैव एक के साथ कभी नहीं होगा। एक पक्ष है तो दूसरा पक्ष भी उसी से जुड़ा होगा। शनिदेव अगर दुख के कारक हैं तो सुख का मूल, सुख के कारक के रूप में हम किसको देखते हैं? शुक्र को। लेकिन ये शुक्र जो है असल में भौतिक और छिछला सुख है। वो भौतिक सुख वो ये नहीं देखता कि स्वयं की स्त्री या पर स्त्री, स्वयं का पति या परपति यानी परपुरुष, वो छिछला सुख। लेकिन ये जो सुख है स्थायी, धीर और गंभीर सुख है, स्थिरता में ही सब कुछ है। और ऐसे शनिदेव पर जो स्थिर हैं, देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो कि भाग्य के कारक हैं, धर्म के कारक हैं, कि सीधी दृष्टि पड़ने का अर्थ ही है कि ऐसा जातक महाभाग्यवान होगा। और यही शनिदेव जब भाग्य भाव में अकेले बैठ जाएं, अकेले, किसी की दृष्टि उन पर न हो, तो इसमें कोई संशय ही नहीं कि आप जो सोच रहे हैं कि सीधा संन्यास गेरुआ वस्त्र पहन करके चल देगा, ऐसा नहीं होगा। इसमें यह तर्क है कैसे जातक का मन बेहद आध्यात्मिक होगा, आध्यात्म से, धर्म कर्म पूजा पाठ से वो बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ होगा।
या ऐसे जातकों के जीवन काल में शनि है तब तो मतलब प्रबल ही संभावना है। अगर ये जो सूत्र मैंने लागू किया है, जरा समझिएगा कि मिथुन लग्न की कुंडली मैंने बनाई है, मिथुन और कर्क ऐसे दो लग्न होंगे जहां शनिदेव ही भाग्यपति बनेंगे। अब ऐसी स्थिति में शनिदेव अगर स्वगृही हो और किसी ग्रह की दृष्टि इन पर न हो, इसमें संशय ही नहीं कि ऐसा जातक संन्यास की तरफ बढ़ जाएगा, या उसकी ज्यादातर दिलचस्पी संन्यास में ही होगी, या वो माया मोह से सदैव भागने का प्रयत्न करेगा, ऐसी बातें सदैव किया करेगा, धर्म की बातें या इन्हीं तरह की बातों में उसकी रुचि रहेगी। अगर आपकी जन्म कुंडली में तो ये 120% घटित होने वाला है। और कारण मैंने बताया, शनिदेव उदासीनता के कारण है और संन्यास उदासीनता से जुड़ा हुआ है। एक उदासीन व्यक्ति ही संन्यासी बन सकता है, उसका उदासीन होना जरूरी है। कोई प्यार कर दे तो उसकी तरफ खिंच जाए, वो संन्यासी नहीं हो सकेगा, और कोई गाली दे दे तो उससे बदला लेने पर तुल जाए, ऐसा व्यक्ति संन्यासी नहीं हो सकता। तो ये उदासीनता लाते हैं। अब सवाल उठता है कि आज शनिदेव की ही चर्चा हो रही, तो समझिए ये तो धर्म भाव हुआ। उदाहरण से समझिए कि षडबल में या किसी और प्रकार से जन्म कुंडली पर अगर शनिदेव का बल हुआ तो ये देखना होगा शनिदेव कहां बैठे हैं। ऐसे जातक के अंदर संन्यास वृत्ति, उदासीनता वाली वृत्ति बहुत ज्यादा होगी। इस सूत्र को नोट करिए। अगर जन्म कुंडली में किसी भी जातक की कुंडली आप देख रहे हैं और ऐसे जातक जिसकी कुंडली में शनिदेव सबसे बली ग्रहों में से एक हैं, तो आप याद कर लीजिए, समझ लीजिए कि ये जातक उदासीन प्रवृत्ति का है। सब कुछ होते हुए भी, सब में होते हुए भी इसका किसी में बहुत ज्यादा प्रेम किसी चीज से नहीं है, किसी भी चीज में बहुत ज्यादा इसकी दिलचस्पी नहीं है, किसी चीज पर यह बहुत ज्यादा टिकेगा नहीं, इसका मन भागेगा वहां से। तो ये उदासीनता उसके अंदर कहीं ना कहीं होगी ही होगी। अब ये जरूर है कि हमें देखना होता है कि किसकी दृष्टि से वो दृष्ट हो रहे हैं। ज्योतिष शास्त्र को जब हम समझने चलेंगे तो हमें एक बात का ख्याल रखना है कि हर एक पॉइंट पर फलादेश में परिवर्तन हो जाता है। सूर्य की दृष्टि होगी तो अलग उसका फलादेश बनेगा, चंद्रमा की दृष्टि होगी तो बिल्कुल अलग, और मंगल का हुआ तो बिल्कुल अलग। यानी कई बार दृष्टियों से ही सारा फलादेश चेंज हो जाएगा। लेकिन याद हमेशा हमें यह रखना है कि मूल में वो चीज उस जातक के अंदर विद्यमान है, दृष्टि के चलते वो चीजें ऊपरी आवरण से ढक गया है और वो मूल को नहीं समझ पा रहा है। जैसे किसी की जन्म कुंडली में अगर शुक्र सबसे बली ग्रह है तो उसे भौतिक सुख चाहिए जैसे भी उसको मिले। अब समझिए कि ऐसे जातक की कुंडली में गुरु भी बलवान हो तो, और गुरु भी उतने ही बलवान हो, या गुरु से संबंधित ही लग्न हो और उसमें शुक्र बली हो, तो दोनों ही बातों को ध्यान से समझिएगा। ऐसे जातक के अंदर अगर गुरु के प्रभाव के चलते धार्मिक भावना अधिक दिखाई पड़ रही है तो आप इस भुलावे में मत जाइएगा कि उस जातक के अंदर शुक्र का प्रभाव पूर्णतः विद्यमान है और वक्त आने पर वो भोग से भी पीछे नहीं हटेगा, भोग की तरफ खिंच जाएगा, भोग की तरफ भागेगा। यह है ग्रहों का प्रभाव, यह मूल प्रभाव होता है। और एक ज्योतिषी को ग्रहों का मूल प्रभाव सदैव याद रखना होगा कि मूल प्रभाव चाहे किसी भी तरह की परिस्थिति हो, कोई भी लग्न हो, ग्रह अपना पहले मूल प्रभाव लाता है, फिर इसके बाद दृष्टि, भाव कहां बैठा है, उससे बातें और विश्लेषण चेंज हो जाएगा। अब यही शुक्र की जो चर्चा भी मैं कर रहा था, कुंडली के बारहवें भाव में बली होकर के बैठ जाए तो चाहे कुंडली में धर्म की भावना कितनी भी मजबूत क्यों ना हो, उस जातक का सुखों के पीछे भागने भागना सबको बेहद आसानी से दिखाई पड़ जाएगा। केवल भाव परिवर्तन कहीं और हो जाए तो थोड़ा अलग फलादेश, लेकिन बारहवें में जाकर के बैठे, बारहवां व्यय है, शुक्र भोग, और भोग का कारक जाकर के बैठ जाए व्यय में, तो ये सीधा दिखाई पड़ने लगेगा कि ऐसा जातक केवल और केवल भोग पर ही भागेगा, भोग के पीछे भागेगा, भोग पर ही खर्च करने में लगा रहेगा। तो आशा करता हूं शनिदेव के इस प्रभाव को आपने जाना होगा। अगर कुंडली में ये बली हैं तो जातक का खिंचाव संन्यास की ओर होगा ही होगा। आज के लिए बस इतना ही। पुनः एक नए सूत्र के साथ उसको समझाने के लिए, ज्योतिष को और सरलीकृत करने के लिए, सरल करने के लिए आप सबके सम्मुख उपस्थित होता रहूंगा। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।